नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. विश्व के सबसे बड़े स्वच्छता सर्वे स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में Patna ने सभी मानकों पर काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करते हुए पिछली बार से कहीं बेहतर रैंक हासिल की है। आपको बता दें कि 10 लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहरों में Patna ने तैंतालीसवां रैंक हासिल किया है, जो कि पिछली बार सैंतालीस वाले रैंक पर था। ये अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है। इसके साथ ही गंगा टाउन की कैटेगरी में Patna ने संतानवे शहरों के लिस्ट में तीसरा स्थान हासिल किया है। आपको बता दें कि पिछले साल इस लिस्ट में Patna जो था वो चौंतीसवें रैंक पर था और इस बार वो तीसरे रैंक पर आया है, जिसकी वजह से ये काफ़ी बड़ी उपलब्धि मानी जा रही है। आपको बता दें कि पिछले साल Patna सबसे गंदे शहरों में आया था, लेकिन इस बार Patna की हालत काफ़ी सुधरी हुई नजर आ रही है। स्वच्छ सर्वेक्षण के तीन घटकों में Patna को सबसे ज़्यादा अंक सिटीजन वॉइस में मिला है। स्वच्छता कार्यों में जनता की सहभागिता और फीडबैक के आधार पर हुई गणना में Patna को कुल 1341 अंक प्राप्त हुए हैं। कुल 4320 शहरों को इस सिटीजन वॉइस पिलर में मिले अंकों की फहरिस्त में Patna एक सौ चौहत्तरवें पायदान पर है। सर्वेक्षण के दौरान Bihar राज्य के कुल चार लाख सतहत्तर हज़ार आठ सौ उनचास लोगों ने अपने अपने निकायों की स्वच्छता पर हुई पोलिंग में भाग लिया, जिसमें Patna वासी अव्वल रहे। Patna के कुल दो लाख एक हज़ार छः सौ बासठ लोगों ने स्वच्छता पर हुए ऑनलाइन पोलिंग में भाग लिया। Patna nagar nigam ने सबसे बेहतर प्रदर्शन सर्विस लेवल प्रोग्रेस घटक में किया है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में Patna को जहां कुल एक हज़ार अंठानवे अंक प्राप्त हुए, वहीं स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में श्रेणी में Patna को एक सौ पाँच दशमलव सोलह अंक ही मिले थे। मालूम हो कि सर्विस लेवल प्रोग्रेस पिलर के अंतर्गत कचरा उठाव, ठोस और सूखा कचरा प्रबंधन के आधार पर मूल्यांकन किया गया है। उल्लेखनीय है कि वर्तमान में Patna nagar nigam द्वारा वर्तमान में 100 फीसदी वार्डों से कचरा उठाव किया जा रहा है। इस श्रेणी में Patna को अधिकतम अंक मिले हैं। वहीं कचरा कंपोस्टिंग और प्रोसेसिंग के लिए ज़रूरी आधारभूत संरचनाओं की कमी की वजह से Patna nagar nigam को कम अंक प्राप्त हुए हैं। 100% वार्डों में वर्मी कंपोस्टिंग का लक्ष्य प्राप्त करने के लिए Patna nagar nigam द्वारा आम जनता के बीच सूखा कचरा और गीला कचरा अलग-अलग संग्रह करने के लिए जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। वहीं निकाय स्तर से अलग-अलग स्थानों पर कंपोस्टिंग पिट बनाए जा रहे हैं। साथ ही डंपिंग यार्ड में ट्रॉमिल मशीन के माध्यम से सॉलिड वेस्ट को अलग-अलग श्रेणी में छांट कर उनका एग्जीक्यूशन किया जा रहा है। इसके साथ ही प्लास्टिक वेस्ट का मैनेजमेंट भी किया जा रहा है। शहर में वेस्ट मैनेजमेंट को सुदृढ़ करने के लिए नगर विकास एवं आवास विभाग Bihar सरकार द्वारा वेस्ट टू एनर्जी, बायोमिथेनेशन एवं कंपोस्टिंग को लेकर के भी प्लानिंग की जा रही है।
सर्टिफिकेशन की श्रेणी में पिछले सर्वेक्षण में Patna को जीरो अंक मिले थे, वहीं इस बार patna nagar nigam को सर्टिफिकेशन में 300 अंक मिले हैं। Patna को ओडीएफ प्लस सर्टिफिकेशन के लिए 300 अंक मिले हैं। आपको बता दें कि Patna को स्वच्छ बनाने में आम जनता की भागीदारी के लिए patna nagar nigam ने कई कार्यक्रम भी चलाए, जिसमें Patna की ब्यूटी हम सबकी duty, one dream Patna clean, स्वच्छता दीदी जैसे कई कार्यक्रम शामिल थे, जिसकी वजह से आम जनता ने Patna को स्वच्छ बनाने में बढ़ चढ़ के भागीदारी ली और जिसका नतीजा अब साफ तौर पर दिख रहा है। Patna ने कई मानकों पर अच्छा प्रदर्शन करते हुए पिछले साल के मुकाबले कहीं बेहतर रैंक हासिल की है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इसी तरीके की और भी कई खबरें हम आप तक पहुंचा रहे हैं। अगर आप उन खबरों को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही अगर ये वीडियो हमारे Facebook Page पर देख रहे हैं, पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर कर लें। धन्यवाद।